अलो दोस्तों ये है इंद्रारोसोई और राजस्तान सरकार द्वारा इंद्रारोसोई खोली गई हमारे भूज ग्राम पंचायत में तो ये देखिए यहाँ पर थीर ये है दाल और ये चपाती और ये है कडी शांदार देवस्ता और ये देख सकते हो इसका टेस्ट करके लेते हैं वाँ लाज जवाब टेस्ट दोस्तों खाने का स्वाद तो बे तोड है यानि कि ऐसा खाना हमने कभी खाया नहीं बिल्कुर स्वादिस्ट पहना है जैसा घर में बनता है बाकि लोग कुछ भी कहे और गरीबों के लिए ये वर्दान भी साबित हो रही है कापी टेस्ट है और आप देख रहे होंगे यह है इंद्रा रसोई आजी संकर जी क्या कहना चाहोगी आप इंद्रा रसोई के बारे में बहुत अच्छी है गरीबों के लिए पक्का इंद्रा रसोई के बारे मताओ आप इंद्रा रसोई बहुत अच्छी है गरीबों की खा यहां पर मान आयोए का सम्मान और लोगों को बिल्कुल उठकर जाने की जरुवत नहीं है अपने आप को रिव्योस्ता है चमच है नमक है यहां पर देखो डाल है कड़ी है रोटी है और ठीर है और इससे ज्यादा क्याने सुकते हो आप मात्र आठ रुपे में और आठ तो निसुलक है आठ तो मुझे भी ऐसे टाइम में आना पड़ा कि बिल्कुल निसुलक है अपने पर देख सकते हैं अंदर जो काम करते हैं रसोई को समाडते हैं वो लोग खड़े हैं और यह देख सकते हैं उपर लिखाव आफ़ाऑस पस्ट यह देखिये इंद्रा रसोई घ्राम पंचायत बूज पंचायत समीती जम्वारामगर्ण ह security लिएगे यह देखिए sitting व्यवस्ता इधर chairs और यह table और यह देख सकते हैं इधर रसोई है और यह देखो प्रोसगारी करने के लिए बाल्टी रखी हुई है प्लेट धो करके और सब व्यवस्ता अल्रेडी तयार है अब मैं ले चलता हूं आपको रसोई में इस बगोने में कड़ी और यह देखिए यह पूरी रसोई तयार है अभी रसोई का लगवग समापन हो चुका है यह इधर कड़ाई लगी हुई है यहाँ पर पूरी वगरा निकाली जाती है यह रोटी सेगने के लिए यह देखो यह चूला गैस पे सारा काम गैस पे होता है पूरी व्यवस्ता लगा जाता है इस प्रकार से यह सरकार की योजना है तो एक फोर्मल्टी पूरी कर दीजाए फोर्मल्टी से कोई लेना देना नहीं है काफी अच्छी व्योस्ता यह देखिए फ्रीज आपको दिखी रहा है यह फ्रीज अभी चालू है आप देख सकते लाइट आपको ये पूरी व्यवस्ता ये देखते हैं और इनका नाम तो में नहीं जानता हाँ जी नाम बताओ अपना क्या नाम है मेरा नाम मीनु देवी जी इस पूरी रसोई की देखरेग में अपना अध्यक्स हुआ हाँ जी बताओ जोर से बताओ मेरा नाम मीनु देवी इस पूरी रसोई की व्यवस्ता ये देखती है ये दिरमराज जी है साम के समय आजाते हैं कोई भी अगर व्यवस्ता गड़ बढ़ा रही हो तो पूरी व्यवस्ता सुचारू रूप से ठीक करवा देते हैं आजी दिरमराज जी बताओ आप क्या कहना कि आओके योजना के बारे में यहां पर भूशांदार खाने मिलता है जी समय है दोपेर का यह देखिए दोपेर का बहसे प्राते 8 बज़े से 1 बज़े तक रात्रिकालिन बोज़ं स्याम 5 बज़े से 8 बज़े तक बिल्कुल यहां पर सुद्ध खाना साहकारी खाना दिया जाता है और आपको इधर से और बता देते हैं ये इंद्रारसोय योजना ये देख सकते हैं कोई भी भूका नैसोय के संकल्प को साकार करने की दिशा में एक बड़ा कदम आठ रुपए में पोश्टिक एम स्वादिष्ट बोजन अगस्त 2020 से और ये टोकन काटने वाली खिड कि अभी बंद हो चुकी है क्योंकि में रात के लगवगे साड़े आठ बच चुके हैं और आपको मैंने टाइम बता दिया है कि पांच वजजे से आठ वजजे तक खाना किलाए जाता है साड़े आठ हो रहा है अभी अभी हम खाना फिनिस करके उठे ही है उदर आपको लेता हूं देखिए यह स्वागत गेट मेहमानों के लिए फुलवारिया लगी हुई है और यहां पर यह देखिए यहां पर जो खाना खिलाने के बाद प्लेट है वो और यह डश्ट बीन वगरा पूरी व्योस्ता गजब की व्योस्ता है यह ब्रिजमोंग जी अभी रसोई स तोकन ले रहे हैं और यह देख सकते हैं काफी बहुत अच्छी व्योस्ता हैं तारिफ करनी पड़ेगी दोस्तों इस योजना की तारिफ करनी पड़ेगी क्योंकि गरीब और जो भूखे सोते हैं अलो दोस्तों यह है इंद्रा रसोई और राजस्तान सरकार द्वारा इंद्रा रोसोई खोली गए हमारे भूज ग्राम पंचायत में तो यह देखिए यहाँ पर खीर यह दाल और यह चपाती और यह कडी शांदार देख सकते हो इसका टेस्ट करके देखते हैं वाँ लाज जवाब टेस्ट दोस्तों खाने का स्वाद तो बे तोड है यानि कि ऐसा खाना हमने कभी खाया नहीं बिल्कुर स्वादिश पहना है जैसा घर में बनता है बाकी लोग कुछ भी कहे और गरीबों के लिए यह वर्दान भी सा भी तो रही है कापी टेस्ट है और आप देख रहे होंगे यह है इंद्रा रसोई भूज ग्राम पंचायत के अंदर यह हमारे भ्याई जी संकर जी क्या कहना चाहोगी आप इंद्रा रसोई के बारे में बहुत अच्छी है गरीबों के लिए पक्का समर्तन में हो बोट कॉंग्रेस को देना है अप्री बार नी बोट किसी को भी देले कि न आपकी इंद्रा रसोई जी बारे मताओ आप इंद् दोनों के लिए पक्का अजी द्रम रागी आप जी बता हूँ दोस्तों गैलो सरकार ने हर ग्राम पंचायत में इंद्रा रसोई खोली है और इंद्रा रसोई में आज हमने पहली बार खाना लिया है और खाने का स्वाद बेचोड है मैं तो आज पहली बार देख रहा हूं मज़े आ गया यहलो जी को मैं दन्यवाद देना चाहता हूँ कि आपकी योजना है धिरासल पे आई और गरीबों तक संपाई है मैं किसी पार्टिकल सपोर्ट नहीं गर रहा हूं लेकिन फिर भी मैं कहना चाहता हूँ सरकार की पढ़ते कि योजना गरीबों तक पहुँचे है आप बता हूँ जरा आपका क्या विचार रहा हूँ एक नंबर पक्का देखो सर्था रितमत करना इमानदारी से बताना पक्का केमरे की नजर में आप है पक्का है ना चलो ठीक सर देखे सर कोई किसी के दाब दवा दो में नहीं है लोग अपनी आप मुझ से तारिफ कर रहे हैं खाने को खा करके और इसका स्वाद वाकई में देखो इसमें गजब का स्वाद है जाते कि लिए रहा सकते हैं मज़ा आ गया दोस्तों वीडियो को लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हर लोग इस योजना का लाब ले सकें और बूस के अंदर जो पहले बार ये इंद्रा रसोई खुली है तो मैं तो आज पहले बार खाना खा रहा हूं और स्वार बड़ा दिलेगा नेक्स टाइन जरूर आँगा ये संकर जी की देन रही कि आज खाने के उपर मुझे इन्वाइट के इनोंने बहुत बहुत धन्यवाज संकर जी को आज जिंदाबाद वो कोई दिक्कत नहीं है पालिटी सब जिंदाबाद है कोई सी भी लेखे मैं किसी पालिटी दाने की जरूरत नहीं है अपने आप पूरी व्योस्ता है चमच है नमक है यहां पर देखो दाल है कडी है रोटी है और ठीर है और इससे ज्यादा क्याने सकते हो आप मात्र आठ रुपे में है और आज तो निसुलक है आज तो मुझे भी ऐसे टाइम में आना पड़ा कि ब दोस्तों इस परकार की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और सेर जरूर करें जैहिन जैबारत